कक्षा 10 अध्याय 14 सांख्यिकी। प्रश्नावली 14.3 का प्रश्न चार हम करने जा रहे हैं। एक पौधे की 40 पत्तियों की लंबाइयाँ निकटतम मिलीमीटरों में मापी जाती हैं तथा प्राप्त आंकड़ों को निम्नलिखित सारणी के रूप में निरूपित किया जाता है। लंबाई मिलीमीटर में आपको दी हुई है पौधों की 118 से 126 मिलीमीटर वाले कितनी पत्तियाँ हैं? तीन। 127 मिलीमीटर से 135 मिलीमीटर तक कितनी पत्तियाँ हैं? वाली कितनी पत्तियाँ हैं? पाँच। 136 से 144 मिलीमीटर तक की लंबाई वाली कितनी पत्तियाँ हैं? नौ। इस प्रकार से। लेकिन बच्चों, इसमें एक चीज आपने ध्यान देनी है। देखिए 118 से 126 है पहला ग्रुप, पहली रो। दूसरी रो 126 से नहीं शुरू हो रही, 127 से शुरू हो रही है, 127 से 135। तीसरी रो 135 से शुरू नहीं हो रही, 136 से हो रही है। इसको कहते हैं यह सतत वर्ग अंतराल नहीं है, कॉन्टिन्यूस क्लास इंटरवल नहीं है। सबसे पहले हम इसको सतत बनाएँगे, कॉन्टिन्यूस बनाएँगे। देखिए कैसे। क्वेश्चन है कि पत्तियों की माध्यक लंबाई ज्ञात कीजिए, लेकिन माध्यक निकालने से पहले हमें ये देखना है कि ये कॉन्टिन्यूस ग्रुप नहीं है, कॉन्टिन्यूस सतत वर्ग अंतराल है, हम इनको सतत बनाएँगे। देखिए कैसे। लेफ्ट साइड पे जो था 118 से 126, मैंने क्या किया, लेफ्ट हैंड साइड से 118, 127, 136, 145, इन सब में से 0.5 माइनस कर दिया। पहली रो में देखिए 118 को लिखा है 117.5 और राइट साइड वाला जो नंबर है 126 उसको लिखा है 126.5, यानी लेफ्ट साइड में 0.5 माइनस कर दिया, राइट साइड में 0.5 प्लस कर दिया। दूसरी लाइन में देखिए, पहली लाइन में हमारे पास लिखा है 127, इसमें से 0.5 माइनस करना है तो 126.5 बन गया। राइट साइड पर 135 लिखा है, इसमें 0.5 प्लस कर दिया तो हमारे पास आ गया 135.5। इसी प्रकार से तीसरा ग्रुप हो गया 135.5 से लेकर 144.5, 144.5 से 153.5, 153.5 से 162.5, 162.5 से 171.5। इस प्रकार हमने क्या किया बच्चों, याद रखना जो आपको कॉन्टिन्यूस ग्रुप नहीं दिया हुआ था उसको कॉन्टिन्यूस बनाने के लिए हमने क्या किया, उसकी निचली सीमा में 0.5 माइनस कर दिया, ऊपरी सीमा में 0.5 प्लस कर दिया। अब देखो पहला ग्रुप 126.5 पे खत्म हो रहा है और अगला ग्रुप 126.5 से ही शुरू हो रहा है। पहला ग्रुप 135.5 पे खत्म हो रहा है और अगला ग्रुप 135.5 से ही शुरू हो रहा है। अब ये बन गया है सतत यानी कॉन्टिन्यूस।
अब पत्तियों की संख्या हमें दी हुई है। अब हमने संचयी बारंबारता निकालनी है, जैसे हम पिछले प्रश्नों में करते आ रहे हैं। तो पहले में होगा तीन, ऊपर वाला नंबर बिल्कुल सेम रहता है। उसके बाद इस तीन में पांच प्लस करेंगे तो हमें प्राप्त होगा आठ, आठ में नौ प्लस करने पर हमें प्राप्त होगा सत्रह, सत्रह में बारह प्लस करने पर हमें प्राप्त होगा उनतीस, और उनतीस में पांच प्लस करने पर हमें प्राप्त होगा चौंतीस, चौंतीस में चार प्लस करने पर हमें प्राप्त होगा अड़तीस, और अड़तीस में दो प्लस करने से हमें प्राप्त हो जाएगा चालीस। इस टेबल को ध्यान से देखिए, इसमें से पहला खाना हमें नहीं चाहिए, पहला जो लेफ्ट हैंड साइड वाला सबसे खाना है वो नहीं चाहिए, क्योंकि उसको तोड़कर हमने अगला खाना लंबाई मिलीमीटर में सतत वाला ग्रुप बना दिया है। उसको उड़ाकर हमने ये अपनी सारणी अपने सामने रखी है। अभी सारणी के हिसाब से हम जैसे पहले माध्यक निकालते रहे हैं वैसे ही इस प्रश्न में भी निकालेंगे। देखिए सबसे पहला काम क्या होता है बच्चों, याद है आपको? सबसे पहले हम निकालते हैं n बटा दो। अब इसमें n देखिए टोटल है चालीस, पत्तियों की संख्या टोटल है पांच तीन आठ नौ सतारह बारह उनतीस पांच चौंतीस चार अठतीस और दो चालीस। संचय बारंबारता के सबसे एंड में भी आ रहा है चालीस, इससे पता चलता है कि n है चालीस, तो n बटा दो हो जाएगा, चालीस को दो से भाग कर दो, वो आ जाएगा चालीस को दो से भाग करके बीस। अब हमें ढूंढना है संचयी बारंबारता में बीस कहाँ आएगा। देखिए पहला खाना है तीन में, ये तो तीन ही है, हमें तो चाहिए बीस। दूसरे खाने में है आठ, हमें चाहिए बीस। तीसरे खाने में है सतारह तक, हमें बीस चाहिए। इसका मतलब चौथा जो खाना होगा जहां उनतीस तक की संख्याएं हैं उनमें बीस आएगा। इसलिए ये जो ग्रुप है जो ब्लिंक हो रहा है यही हमारा माध्यक वर्ग है, अर्थात हमारा माध्यक वर्ग आ गया एक सौ चवालीस पॉइंट पांच से लेकर एक सौ तिरपन पॉइंट पांच तक। इसके हिसाब से इस माध्यक वर्ग की निचली सीमा कितनी हो जाएगी, एक सौ चवालीस पॉइंट पांच, और जिसको हम एल कहते हैं। और माध्यक वर्ग से पिछले वर्ग की बारंबारता सी एफ वो हो जाएगी सतारह, और माध्यक वर्ग की बारंबारता हो जाएगी एफ यानी कि बारह। एच होता है किसी भी वर्ग अंतराल में ऊपरी सीमा में से निचली सीमा को माइनस कर दो, तो हमेशा की तरह हम माध्यक वर्ग की ऊपरी सीमा में से निचली सीमा माइनस करते हैं, जो कि है एक सौ तिरपन पॉइंट पांच, इसमें से माइनस कर दो एक सौ चवालीस पॉइंट पांच, तो हमें पॉइंट पांच में से पॉइंट पांच माइनस होके जीरो हो जाएगा। एक सौ तिरपन में से एक सौ चवालीस माइनस करने पर हमें प्राप्त होगा नौ, यानी एच आ गया है नौ। अब हम माध्यक का फार्मूला देखते हैं जो कि है L plus N बटा दो माइनस सी एफ बटा एफ गुना एच। इसमें देखिए ये वैल्यूज हम पुट करेंगे। L की जगह हमने लिखा 144.5 प्लस एन बटा दो की जगह हमने लिखा 20 माइनस सी एफ की जगह हमने लिखा 17 बटा एफ की जगह 12 और एच की जगह 9। इसे हमें हल करना है। तो बच्चों ये बहुत आसान है। देखिए 144.5 को ऐसे ही लिख देंगे प्लस 20 में से 17 माइनस करने पर हमें प्राप्त होता है 3, तो आ गया तीन बटे बारह गुना नौ। अब अंश को अंश से गुना कर दो, 144.5 को तो ऐसे ही लिख देंगे, 9 को 3 से गुना करके आया 27, 27 को नीचे 12 से भाग कर दीजिए, 27 को 12 से भाग करने पर हमें प्राप्त होगा 2.25, तो इससे हमारे पास आ गया 144.5 प्लस 2.25। इन दोनों को याद रखना, दशमलव के नीचे दशमलव रख के इन दोनों संख्याओं को जब आप प्लस करेंगे तो आपके पास उत्तर आएगा 146.75। ठीक है बच्चों, इसका अर्थ है 146.7 हमारा माध्यक है, और यदि माध्यक 146.5 है, सात पांच है, तो यही हमें निकालना था पत्तियों की माध्यक ऊंचाई, और वह आ गई है 146.75 मिलीमीटर। आशा करता हूं इस वीडियो के माध्यम से जो हमने पत्तियों की माध्यक ऊंचाई निकाली है, यह प्रश्न आपको अच्छे से समझ आया होगा। धन्यवाद।